Good evening everyone. So myself Kanhaiya Kumar, your bio faculty in Nobel Institute, Durgakund. तो इन प्रीवियस क्लास हम लोगों ने जो यूनिट फर्स्ट का चैप्टर नंबर वन था रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, उसको हम लोग फिनिश कर चुके थे। और आज जो अपन स्टार्ट करने वाले हैं उसी यूनिट का सेकंड चैप्टर, और जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ इसका वेटेज जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है। तो फर्स्ट चैप्टर में मे भी ये क्वेश्चन भी आ सकता है, बट इस चैप्टर में थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है, मे भी थोड़ा बहुत आपको लग सकता है प्लांट से रिलेटेड है, बट मैं ट्राई करूंगा कि सारी चीज़ें इंटरेस्टिंग वे में पढ़ाई जाए, ठीक है। जो कॉमन एग्जांपल आपके सराउंडिंग में है उसको लेकर के समझाया जाए तो कहीं ना कहीं आपको स-, समझने में आसानी होगी, ठीक है। तो sexual reproduction in flowering plant अपन स्टार्ट करेंगे। Chapter number second, sexual reproduction in flowering plant, ठीक है। अब देखो जो चैप्टर का नाम है इसी पे डाउट आपको आना चाहिए कि sexual reproduction in flowering plant ही क्यों बोला है, सिर्फ प्लांट बोल सकता था, फ्लावरिंग क्यों बोला? तो क्या प्लांट में सारे प्लांट फ्लावरिंग नहीं होते? तो नहीं। सबसे बड़ा डाउट जो है ना यही पे बच्चा मतलब उसे मतलब कि नहीं सेटिस्फैक्शन मिलता है कि सारे प्लांट में फ्लावर होते हैं, ऐसा लगता है कि प्लांट है तो फ्लावर होगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। फ्लावरिंग प्लांट सिर्फ और सिर्फ एंजियोस्पर्मिक प्लांट को ही कहते हैं। प्लांट में तो टेरिडोफाइट भी आ गए, ब्रायोफाइट भी आ गए, ठीक है, जिम्नोस्पर्म भी आ गए, angiosperm भी आ गए। जैसे प्लांट की अगर बात करें तो क्या इसमें आ गए, सारे आ गए, ब्रायो आ गए, टेरिडो आ गया, ठीक है, जिम्नो आ गया, एल्गी को भी ले सकते हैं, जिम्नो आ गया, एनजीओ भी आ गया। जिम्नोस्पर्म की बात कर रहे हैं और angiosperm की बात कर रहे हैं। तो क्या ये flowering plant है? नहीं, ये flowering plant नहीं है। ये है, ये भी फ्लावरिंग नहीं है। ये है, जिम्नो तक भी flowering plant नहीं है। सिर्फ और सिर्फ angiosperm ही flowering plant होता है। ये बात आप चैप्टर के हेडिंग से ही डाल लेना, इसीलिए sexual reproduction in flowering plant नहीं बोल के sexual reproduction in angiospermic plant और angiosperm भी बोल सकते हैं। क्लियर हुआ पहला क्वेश्चन? ओके। तो क्या हम समझे flowering plant का मतलब क्या हुआ, ठीक है।
flowering plant का मतलब क्या हुआ? Angiosperm, सिर्फ और सिर्फ angiosperm, ठीक है, angiosperm, ठीक है। पहला क्वेश्चन तो आपको यहीं से पूछ सकता है। दूसरा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बताया गया। जैसा कि हम लोग पहले देखे थे, जितने भी हाइयर प्लांट होते हैं, जितने भी flowering plant होते हैं, सारे में सारे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है विदाउट एनी एक्सेप्शन, ठीक है। तो एक स्टेटमेंट है, ऑल flowering plant, जितने भी flowering plant है मतलब कि angiosperm, वो क्या शो करते हैं? Sexual reproduction. तो दूसरा स्टेटमेंट हेडिंग से ही निकल के आता है, जो कि एनसीईआरटी की लाइन है, ऑल flowering plant यानी all angiosperm, all flowering plant shows, plant show sexual reproduction without any doubt, इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए आपको। एनसीईआरटी की लाइन है, एज it is आपको ध्यान रखना है, ठीक है, कि जितने भी flowering plant होंगे मतलब कि angiosperm होंगे, सारे के सारे क्या शो करेंगे? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करेंगे। क्लियर है? अब जैसा कि हम लोग पिछले चैप्टर में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बहुत चीज पढ़ चुके हैं, ऑलमोस्ट एवरीथिंग पढ़ चुके हैं, कुछ नया नहीं पढ़ना है, बट इस कॉन्टेस्ट में जो भी चीजें आएंगी मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगा, बट आप इतना ध्यान रखना मैक्सिमम इसका पार्ट हम लोग पढ़ चुके हैं। अगर आपने लास्ट क्लास में जो पढ़ाई गई ये चीजें रिगार्डिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, उसको अगर कवर करोगे ये चैप्टर बहुत आसान लगेगा आपको, लिटरली मैं बता रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो स्टेजेस, तो इस चैप्टर में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे, तो स्टेजेस या events, events in sexual reproduction, similarly sexual reproduction ये हम पढ़ चुके हैं। क्या-क्या इवेंट्स होंगे ये बताओ। प्री fertilization होंगे, क्या होगा? प्री fertilization होगा, जैसा कि लास्ट क्लास में भी हमने पढ़ा था, मतलब कि लास्ट चैप्टर में पढ़ा था। फिर क्या होगा? Fertilization होगा, fertilization होगा, उसके बाद फिर फाइनली क्या होगा? Post fertilization development, post fertilization. तो इस तरह से तरीके से अपन सीक्वेंस स्टार्ट करेंगे कि प्री fertilization में क्या आएगा। तो प्री fertilization में क्या चाहिए? Fertilization के लिए चाहिए क्या? मेल और female gamete. तो मेल और female gamete कहाँ पे बनता है? कोई स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होगा, ऐसा तो है नहीं कि अचानक से मेल और female gamete उड़ के आ गया, कहीं ना कहीं कोई स्ट्रक्चर में प्रेजेंट रहता होगा, वहां पे उसका फॉर्मेशन होता है, तो उस स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। तो प्री fertilization में क्या हम लोग पढ़ेंगे?
रिगार्डिंग जो भी स्ट्रक्चर्स है उसके बारे में पढ़ेंगे। किसके स्ट्रक्चर्स के बारे में? तो मेल flowering plant, मतलब जो flowering plant male part है और फीमेल पार्ट है, उसके अलावा भी जो और पार्ट है उसके बारे में अपन देखेंगे। Fertilization जैसा हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा वैसा ही देखेंगे। पोस्ट fertilization भी कुछ उसी तरह होगा, बट हम लोग डिटेल में जाएंगे। क्लियर? ओके, तो इसे नोट कीजिए। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि flowering plant को angiosperm बोलते हैं, बहुत को यही नहीं पता होता है। तो आपको पहला पॉइंट तो यही क्लियर होना चाहिए कि angiosperm और flowering plant दोनों सेम सेम है, दोनों एक ही बात है, ठीक है। इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है कि जितने भी flowering plant है सभी के सभी ऑल, ऑल flowering plants हो Sexual Reproduction। ये पहले ही पढ़ चुके हैं, इसमें कुछ ध्यान नहीं रखना है। तीन इवेंट जो है क्या है, pre fertilization, fertilization and post fertilization, यहाँ तक क्लियर है? ओके। अब जैसे स्ट्रक्चर में आएंगे तो साइट ऑफ Sexual Reproduction, यहीं से अपन इसको आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। क्या जो स्ट्रक्चर में आएंगे तो क्वेश्चन एक बन सकता है कि site of Sexual Reproduction in flowering plant. जो flowering plant है क्वेश्चन में ही आंसर छिपा हुआ है, जहां पे मेल और फीमेल पार्ट रहेंगे, फ्लावर यानी कि फ्लावर, इसका आंसर क्या आ जाएगा? रिप्रोडक्शन कहाँ पे होता है, साइट ऑफ Sexual Reproduction कहाँ पे होता है, प्लांट में, flowering plant में, तो ये फ्लावर में, यही इसका आंसर है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? फ्लावर। आया हुआ क्वेश्चन बहुत इजी, लेकिन flower F L O W R clear नहीं है क्या? चलो flower F L O clear. तो flower is the site of Sexual Reproduction in flowering plant. अब जब फ्लावर साइट है, सारा काम यहीं पे होना है रिगार्डिंग Sexual Reproduction, तो हमें इसका स्ट्रक्चर पढ़ना पड़ेगा। तो प्री fertilization में बेसिकली यही अपन पढ़ते हैं, क्या ये स्ट्रक्चर, किसका किसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, फ्लावर का पढ़ेंगे, उसमें जितने पार्ट्स हैं फ्लावर के उसके बारे में पढ़ेंगे, स्पेशली जो मेल सेक्सुअल ऑर्गन है उसके बारे में पढ़ेंगे, फीमेल के बारे में पढ़ेंगे, तो कंप्लीट इसके बारे में अपन डिटेल यहाँ पे देखने वाले हैं। तो पहले अपन क्या करेंगे, फ्लावर का एक जनरल स्ट्रक्चर पढ़ लेते हैं। क्लियर है? ओके, तो parts of flower, parts and structure of flower. NCERT का डायग्राम है। जब बोर्ड का जो भी बच्चे, अगर कोई स्टूडेंट बोर्ड के लिए देख रहा होगा ये वीडियो, तो उसके लिए मैं एक सजेशन देना चाहूँगा कि अल्टरनेट ईयर, ट्वेल्थ का जो पार्ट आता है बायो का, अल्टरनेट ईयर पे ये क्वेश्चन या तो फाइव मार्क्स, जनरली फाइव मार्क्स में आता है, कभी-कभी टेन मार्क्स में क्लब करके, यानी दो क्वेश्चन को मिला करके एक क्वेश्चन बना देते हैं। और describe the part of flowering plant and its function with suitable diagram, मतलब फ्लावर के पार्ट को लिखिए, उन पार्ट्स के फंक्शन को आप बताओ, साथ ही साथ उसका एक सूटेबल डायग्राम आप बनाइए, ठीक है। ये पाँच नंबर में या दस नंबर में क्वेश्चन आता है। जब मैं बोर्ड दिया था तो मेरे में ही आया था, बहुत इजी क्वेश्चन है। फ्लावर का डायग्राम बनाना है, आप डायग्रामेटिक ही रिप्रेजेंट करोगे, आपको मैक्सिमम मार्क्स वहीं पे मिल जाएगा, थियरी अगर नहीं भी लिखे तो। तो ये बोर्ड के, बोर्ड स्टूडेंट के लिए इसका डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए बनाते हैं। ड्राइंग पे ध्यान मत देना, वैसे कोशिश करूंगा कि सही बने, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है ना? ओके। अब यहाँ से एक ऐसे, एक क्लियर है यहाँ तक। चलिए मैं पूरा मिट जाए, पूरा ही गायब हो गया। अब देखो मैं थोड़ा सा ये कर देता हूँ, कलर से आपको फंक्शन में यही याद कर दूंगा, बस उसके लिए कलर किया जा रहा है, ठीक है। तो क्या बोले, ये ग्रीनिश कलर का जनरली होता है, ठीक है।
ओके, चलो देखो, एक्चुअल में कितने पार्ट होते हैं फ्लावर के? There are four part of flower. कितने पार्ट हैं पार्ट ऑफ फ्लावर? पहला पॉइंट तो आपको ये ध्यान रखना, कितने पार्ट हैं टोटल? फोर पार्ट्स, चार पार्ट्स हैं। कौन कौन से हैं? यहीं पे पहले मैं पार्ट्स लिख देता हूँ। ये, ये जो ग्रीनिश ग्रीनिश है ना, ये वाला ग्रीन, इसको बोलते हैं कैलिक्स। क्या बोलते हैं? कैलिक्स। चलो इसको, इसका यूनिट होता है और ग्रुप होता है, तो अपन यूनिट का नाम पहले लिख देते हैं। कैलिक्स को ही एक्चुअल में सेपल बोला जाता है, ग्रुप को तो क्या बोला जाता है? Sepal, S E P A L, sepal. ये जो है इस तरह से, ये, ये क्या होता है? ये दिस इज कॉल्ड पेटल। ये क्या होता है? पेटल, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है ये लॉन्ग स्ट्रक्चर और ऊपर में circular type, lobe type, bilobe type, ये क्या हो गया? एंड्रोसियम, या फिर यहाँ पे अगर इसको बोले तो स्टमन, स्टमन, ठीक है। और ये जो पूरा स्ट्रक्चर है, ये, ये भी पूरी स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, ये पूरा, ठीक है, ये पूरी की बात अपन कर रहे हैं। ये क्या है? कार्पल, या फिर इसी को क्या बोलते हैं? पिस्टिल, कार्पल या पिस्टिल। तो टोटल कितने पार्ट हो गए? सेपल कैसा भैया? ग्रीन है। पिस्टिल फीमेल पार्ट को बोलते हैं कार्पल या पिस्टिल। पेटल इस तरह से जो फैला हुआ होता है ऊपर में उसको क्या बोलते हैं? पेटल। ये कलरफुल होता है एक्चुअल में, तो बहुत सारे कलर से बनाना पड़ेगा। ये मतलब कि इंसेक्ट को अट्रैक्ट करना है, मैं भी बताऊंगा आपको। कलरफुल होता है। और स्टमन, मेल का जो पार्ट है स्टमन होता है, ठीक है, इतना क्लियर है। अब जो नेक्स्ट पेज पे इन चारों का नाम, इनके ग्रुप को क्या बोलते हैं और इनके फंक्शन क्या है, ये मैं लिख देता हूँ टेबल के फॉर्म में, अच्छे से देखना। पहला पार्ट क्या था? पार्ट्स ऑफ फ्लावर, क्या चल रहा है? पार्ट्स ऑफ, सबसे फर्स्ट क्या था?
ये सिंगल यूनिट है एक्चुअल में, यहाँ से लिखते हैं। First one is sepal, second one is petal, third one is stamen, stamen, fourth one is carpel, और दोनों सेम नाम है। कभी-कभी होता है ना एक ही लोग का दो नाम, तो वही कार्पल और पिस्टिल दोनों सेम बात है। ये एक्चुअल में क्या हुआ, दिस इज यूनिट, ये सिंगल यूनिट को बोलते हैं, ये फ्लावर के सिंगल यूनिट को बोलते हैं। अब यू-, इस यूनिट के ग्रुप को, सिंगल यूनिट है तो बहुत सारे सेपल मिल जाएंगे तो क्या बोलेंगे, बहुत सारे पेटल, बहुत सारे स्टामेन, बहुत सारे कार्पल, कार्पल मिल जाएंगे तो उसको क्या बोलेंगे, ठीक है। तो इनका एक ग्रुप है, group of sepal, group of petal, इस तरह से। तो सेपल का जो होता है ना, कैलिक्स बोलते हैं इसको। Group of sepal is known as calyx. Petal का कोरोला, स्टामेन यानी कि male reproductive organ that is known as androecium, androecium. और जहां पे भी एंड्रोजन आ जाना, एंड्रो पूरे बायो के लिए मैं बता रहा हूं आपको, ध्यान रखना। एंड्रो, एंड्रोजन क्या होता है, मेल के लिए यूज होता है, तो आप ऐसे ध्यान रख सकते हैं, एंड्रो यानी it is related to male. इसको कार्पल को क्या बोलते हैं, गायनोशियम। What is gynoecium? अब जहां पे भी गायनो से रिलेटेड आ जाए ना, gyno, gynae, that is related to female, इसलिए फीमेल डॉक्टर को क्या बोलते हैं, gynaecologist, obs and gynae, in short क्या बोलते हैं, गायनी बोलते हैं। It means it is related to female. तो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जो है फ्लावर का, उसके ग्रुप को क्या बोलेंगे, जिम्नोशियम बोलेंगे, ठीक है, एंड्रोसियम एंड जिम्नोशियम, ठीक है। इसका ट्रिक मैं बता दिया हूं, आप ध्यान रखना, एंड्रो से मेल एंड गायनो से फीमेल, ठीक है, इसमें कंफ्यूज आपको नहीं होना, क्लियर है। अब इसके फंक्शन के बारे में देख लेते हैं। फंक्शन।
जो कैलिक्स होता है या फिर सेपल होता है वो जनरली कैसा कलर का होता है? ग्रीन कलर का होता है। कौन से कलर का होता है? ग्रीन कलर का, इसलिए मैं ग्रीन से लिख दे रहा हूँ। तो जब ये बताओ ग्रीन कलर का होगा इसका फंक्शन क्या होगा? प्लांट में अगर कोई पार्ट ग्रीन है, ठीक है, फॉर एग्जांपल लीफ, तो क्या करता है? फोटोसिंथेसिस करता है। तो यहाँ पे भी क्या होगा फंक्शन इसका क्या होगा? फोटोसिंथेसिस का फंक्शन क्या होगा? फोटोसिंथेसिस। कोरोला जो होता है वो कैसा होता है? Colourful and bright, colourful and bright होता है। जब ये कलरफुल होगा, चमकीला होता है, ठीक है, तो क्या करेगा ये? इंसेक्ट को अट्रैक्ट करेगा। तो क्या करता है ये? अट्रैक्ट इंसेक्ट। इंसेक्ट को क्यों अट्रैक्ट करता है फ्लावर? यानी ताकि पॉलिनेशन हो जाए, transfer of pollen grain from anther to stigma, that is known as pollination. वो या तो किसी के थ्रू, एनिमल के थ्रू हो सकता है, इंसेक्ट के थ्रू हो सकता है, विंड के थ्रू हो सकता है, वाटर के थ्रू हो सकता है। तो यहीं पे बोला गया कलरफुल जनरली क्यों होता है? क्योंकि ये अट्रैक्ट। इसका एग्जाम्पल आप देख लो ना डेली लाइफ में कि जो हनी बी होती है, ठीक है, बी बीज होती है, वो क्या करती है? फ्लावर पे जा करके स्टिक कर जाती है, यानी कि कहीं ना कहीं वो अट्रैक्ट हो रही है, कुछ फ्रेग्रेंस वहाँ से आता है, वहाँ कलरफुल जो है ब्राइट होती है। तो वही यहाँ पे उसका फंक्शन बताया जा रहा है कि attract insects for pollination. Clear है? ये क्या हो गया? ये male reproductive organ है, male reproductive organ, ये female reproductive organ. यहाँ तक समझ आया? इंपॉर्टेंट है, चारों के बारे में आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बिल्कुल टेबल फॉर्म में चीज़ों को अगर करोगे तो मेरे अकॉर्डिंग से वो ज़्यादा सही रहेगा। यहाँ तक समझ आया बात? ओके, तो इसको नोट कर लो आप। नेक्स्ट टॉपिक अपन अब क्या स्टार्ट करेंगे, स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर करने के बाद उसके फंक्शन देखिए। क्वेश्चन यहाँ पे कैसे आ सकता है? मैच दी फॉलोइंग के फॉर्म में आ सकता है। मैच दी फॉलोइंग कैसे दे देगा? एक तो यूनिट वाइज दे सकता है आपको कि यूनिट सेपल है उसका कैलिक्स, और हमेशा सेपल और पेटल में कंफ्यूजन हो जाता है। सेपल को कोरला बोल देते हैं और पेटल को कैलिक्स बोल दिया जाता है, ठीक है। तो इस पॉइंट का आप ध्यान रखेंगे कि हमेशा मैच दी फॉलोइंग में आ, इसमें गड़बड़ ना हो, ठीक है। अब देखो एनसीईआरटी जब आप पढ़ोगे शुरुआत के दो पेज, तो उसमें एक पॉइंट दिया हुआ है फ्लावर के इंपॉर्टेंस के बारे में, तो वो मेरे अकॉर्डिंग बताना नहीं, लिखना कोई तो जरूरी है ही नहीं, यूज का नहीं है, बट मैं आपको बता देता हूँ फ्लावर का यूजेस।
तो सबसे पहले तो फ्लावर क्या है, साइट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, जो कि मैं बता चुका हूँ। अब इसके डेली लाइफ में क्या यूजेज है, एनसीईआरटी बिल्कुल वही लिखती है कि इसको हम लोग मान लो कोई पार्टी फंक्शन हुआ तो ये सिंबल होता है, एक सिंबल है, क्या फ्लावर के थ्रू आप किसी को क्या कर सकते हैं, गिफ्ट वगैरह दे सकते हैं। तो ये एनसीईआरटी की लाइन है कि फ्लावर का यूज वहाँ पे करते हैं। दूसरा मॉन, मतलब कि जैसे मान लो किसी का डेथ हो गया तो जनरली क्या करते हैं, फ्लावर वहाँ पे रखते हैं ना, तो उसका वो भी यूज है। ये सब एनसीईआरटी में लिखा हुआ है ये सब टर्मिनोलॉजी, ठीक है। तो इसको आप एक बार बस रीडिंग लगा लेना, इसके अलावा कुछ भी यहाँ पे पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब देखो स्ट्रक्चर पढ़ने के बाद जैसे मान लो कि प्लांट में फ्लावरिंग या फ्रूटिंग अगर होने जा रही है, ठीक है, तो क्या वो डिसीजन प्लांट उसी टाइम पे लेता है, या फिर ये जो फ्लावरिंग हो रही है, फ्रूटिंग हो रही है, ये जो चेंजेस आ रहे हैं प्लांट में, ये कैसे आ रहे हैं? तो इसको सिमिलरली हम लोग अपने बॉडी से समझ सकते हैं। कैसे कि मान लो हमारे बॉडी में जो जनरल ग्रोथ हो रहा है बॉडी का, ठीक है, या फिर जो फंक्शन परफॉर्म हो रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं क्या है, हार्मोन इन्वॉल्व है, बहुत सारे सेवरल हार्मोन है, जैसे कि पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलती है बहुत सारे हार्मोन, ठीक है, उसके अलावा किडनी से भी निकलती है हार्मोन, उसके अलावा ग्रोथ हार्मोन होती है जो कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो कुल मिलाकर के हमारे बॉडी का जो फंक्शन है ना, उसको एक तो हार्मोन और दूसरा nervous system. It means NCERT eleventh जब आप पढ़ोगे नर्वस सिस्टम एंड हार्मोन, तो वहाँ पे दोनों चैप्टर में आपको मिलेगा कि body movement and coordination and its function is controlled by both central nervous system and endocrine system, यानी कि हार्मोन। तो प्लांट में तो कोई सेंट्रल नर्वस सिस्टम है नहीं, बट हार्मोन प्लांट में प्रेजेंट है। तो बॉडी की ये जो फंक्शन है वो कैसे कंट्रोल होते हैं सारे के सारे, कि फ्लावरिंग कब होगा नहीं होगा, ठीक है, फ्रूटिंग आएँगे नहीं आएँगे, ये सब सब हार्मोनल बेसिस पे होता है प्लांट के अंदर जो भी उसका कंसंट्रेशन है, ठीक है। तो this all based on the hormone और उसके फंक्शन पे, ठीक है, ओके। अब देखो तो कुल मिला के मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि जो फ्लावरिंग प्लांट में होने वाले हैं, ऐसा नहीं कि उसी टाइम पे डिसीजन हुआ, प्लांट ये डिसीजन पहले ही ले चुका है। कैसे? तो due to presence of different type hormone in the plants. Clear है यहाँ तक? अब जो अपन स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर पढ़े उसमें से एक एक स्ट्रक्चर को, एक एक स्ट्रक्चर, सेपल पेटल का तो कुछ डिटेल है नहीं, उसमें आप ध्यान रखना सेपल ग्रीन होता है, उसके यूनिट को कैलिक्स बोलते हैं, और पेटल क्या होता है, कलरफुल होता है, उसके यूनिट को क्या बोलते हैं, कोरोला बोलते हैं, दोनों के फंक्शन। उसके अलावा अब अपन आएँगे male and female reproductive plant. तो male and female reproductive plant में जो मेल पार्ट है।
Male reproductive part of flower. Male reproductive plant part क्या है? स्टमन। क्या है? यहाँ पे कुछ गड़बड़ मत कर देना। बहुत सारे स्टमन को अगर मिला दें तो group of stamen is known as androecium, ये मैं बता चुका हूँ, ये फिर से लिखने की जरूरत नहीं है। तो स्टमन होता कैसा, कैसा है अभी मैं बताया था थोड़ी देर पहले। ये क्या है? ये यही है स्टमन ना, ऐसा नहीं समझना कि एरो यहाँ पे किया हुआ है, ये पूरा स्टमन है, ये this one, this one is stamen, ये पूरा स्टमन है। इसको अपन यहाँ से हटा करके नेक्स्ट पेज पे आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ सारी चीजें। ओके, क्लियर है स्टमन। तो जो बेसिकली स्टमन के जो पार्ट्स होते हैं वो कितने पार्ट होते हैं? सबसे पहला पॉइंट पार्ट ऑफ स्टमन, दिख रहा है ना? थोड़ा सा इस साइड में कर देता हूँ। पार्ट्स ऑफ स्टमन, तो कितने पार्ट हैं टोटल? इसके दो पार्ट हैं, दिख भी रही हो, दिख भी रहा होगा आपको। एक तो ये हो गया लोब टाइप का है, ऐसा है ना कि दो लोब है, एक लोब दो लोब। और ये क्या है? Long cylinder like structure, this one is long cylinder like. तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग? This is lobe like structure, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? anther. और नीचे वाले को क्या बोलेंगे? फिलामेंट। anther and filament. इसके दो पार्ट आपको ध्यान रखने हैं, anther and फिलामेंट, ठीक है, anther and filament. अब देखो anther के बारे में अगर हम फिर से अपन देखो जो भी पढ़ रहे हैं ना, पहले flower पढ़े, उसके चारों पार्ट के बारे में पढ़े, उन चारों पार्ट के बारे में हम ऑपरेट करेंगे, ऑपरेशन कर देंगे बिल्कुल इसका। पहले इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे, जो कि ये खुद एक ठीक ठाक टॉपिक, मतलब अच्छा खासा बड़ा, इसमें भी मतलब 15-20 मिनट लग सकते हैं आपको बस anther पढ़ने में। फिलामेंट में तो कुछ है नहीं। फिलामेंट कैसा है भाई? Long slender like structure, long है, स्लेंडर लाइक लॉन्ग स्ट्रक्चर है, इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं? फिलामेंट। और ये बताओ, ओके यही है ना, ये बताओ इसको हम लोग बोलते हैं थैलेमस, इस वाले जो पार्ट बल्जिंग पार्ट है ना इसको थैलेमस। तो ये प्रॉक्सिमल में है या डिस्टल में है? तो ये क्या है, ये जो पार्ट है it is a proximal to, it is proximal to the base of flower. यानी कि अगर हम यहाँ पे थैलेमस माने, माने तो ये क्या हुआ, इसके पास हुआ। कौन से पार्ट पास हुआ? This one, it means filament. और ये क्या हो गया, ये डिस्टल हो गया, ये दूर हो गया, ठीक है। तो एनसीईआरटी में आपको मिलेगा ये टर्मिनोलॉजी, तो आपको ध्यान रखना है, ओके। अब ये बताओ जो anther है उसका स्ट्रक्चर आपको कैसा दिख रहा है? दो लोब दिख रहे हैं कुछ इस प्रकार से, एक लोब, एक लोब और एक दो लोब। तो कैसा स्ट्रक्चर है इसका? बाई लोब्ड, बाई लोब है, बाई, बाई लोब्ड स्ट्रक्चर। अब इसके बारे में जो स्टमन का पूरा डिटेल है, इसमें I think ये पूरा स्टमन पढ़ने में अपने को लगभग एक 20 से 25 मिनट का वीडियो बन जाएगा, तो इसको अपन नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे ताकि एक साथ पूरा स्टमन पढ़े। स्टमन का इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है ट्रांसवर्स सेक्शन में, क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इसमें बहुत सारे पॉइंट आ जाएंगे, छोटे छोटे 7-8 पॉइंट आपको कवर होंगे और सभी के सभी इक्वली इंपॉर्टेंट है। सभी आपको एक, एक रीडिंग तो लगाना ही है। और एग्जाम में इसके डायग्राम्स भी एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर pollen grains का भी टॉपिक आ जाएगा, ठीक है। इस, ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो इसको अपन नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। बाकी आप यहाँ तक पढ़ना, पार्ट और flower अच्छे से करना, ठीक है। पार्ट और flower जो बोर्ड के बच्चे देख रहे हैं उनके लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डायग्राम को बिल्कुल प्रैक्टिस, बहुत ईजी डायग्राम है। डायग्राम बनाने का सिंपल तरीका है, पहले आप ये बनाओ, फिर इस तरह से बनाओ, इसको कवर कर दो, ओके। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही, बाकी नेक्स्ट वीडियो में अपन स्टमन को स्टार्ट करेंगे और उसे फिनिश कर देंगे पूरा, ओके। So thank you.